पती पतनी का रिष्टा हो तो ऐसा एक कॉलोनी में एक पार्टी का आयोजन हुआ जिसमें कॉलोनी के सभी शादी शुदा जोडों को उलाया गया शाम का समय था सभी लोग अपने ओफिस से आने के बाद तयार होकर सीधे पार्टी में पहुँचे सभी एक दूसरे से मिले शाम का खाना भी महीं खाया फिर एक बुज़र्ग व्यक्ति पार्टी में आये और उन्होंने कहा कि आज हमने ये पार्टी रखी है ये एक विशेश पार्टी है आज हम कुछ नया करने वाले हैं सारा दिन ऐसे ही ओफिस के चक्कर लगा लगा के निकल जाता है चलिए आज हम सभी एक गेम खेलते हैं व्यक्ति ने एक वाइट बॉर्ट मंगाया और पार्टी में से एक महिला को चुना अब उस महिला से कहा कि इस बॉर्ट पर वीज ऐसे नाम लिखो जिन से तुमको प्यार है जो तुम्हारे अपने हैं उस महिला ने अपने मा, पिता, पती, बच्चा, सगे समंदियों और पड़े उसियों के नाम लिख दिये अब वा बुजर्ग मुस्कुराए और बोले चलो अब इन में से ऐसे छे नाम मिटा दो जो तुम्हें कम पसंद हैं और जिनकी बिना तुम आसानी से रह सकती हो महिला थोड़ी सकुचाई लेकिन फिर जब बुजर्ग ने जोर दिया तो लड़की ने अपने पड़ोसियों के नाम मिटा दिये सारे लोग बड़े ही गौर से ये सब देख रहे थे अब बुजर्ग ने महिला से कहा कि चलो इसमें से दस नाम और मिटा दो जिनको तुम कम प्यार करती हो महिला ने फिर अपने सगे समंदियों के नाम मिटा दिये अब बोट पर केवर चार नाम बचे हुए थे माँ, पिता, पती और बच्चा सारे लोग दिल थाम के बैटे हुए थे कि तभी बुजर्ग ने फिर से विनिति की कि बेटी इन में से दो नाम और मिटा दो अब वो महिला बड़े ही दुबिदा में फस गई, गेम तो वो महिला खेल रही थी लेकिन वहाँ उपस्तित सबे लोगों की सांस मानो अटकी हुई थी बहुत जोर देने पर महिला ने रोते हुए अपने माबाप का नाम बोट से मिटा दिया बोट पर अब केवल दो नाम थे पती और बच्चा अब बुजग ने फिर कहा शाबाज बेटी चलो अब इसमें से एक नाम और मिटा दो वो महिला बड़े असमंजस में फस गई लेकिन फिर बुजग ने होंसला दिलाया कि ये सिर्फ एक गेम है तुम एक नाम और मिटाओ महिला आगे बड़ी और उसने अपने बच्चे का नाम मिटा दिया अब बोट पर केवल उसके पती का नाम था अब बुजग ने उस महिला को वापस अपनी सीप पर बैठने को बोल दिया और अब वहां बैठे सभी लोगों से बुजग ने सवाल किया कि ऐसा क्यों हुआ कि केवल पती का नाम ही इस बोट पर रह गया लेकिन किसी से जवाब नहीं दिया गया बुजग ने वापस उस महिला को बुलाया और पूछा कि आपने अपने पती का ही नाम बोट पर क्यों छोड़ा आपके माता पिता ने आपको जन दिया है आपने उनका भी नाम मिटा दिया और जिस बच्चे को आपने अपने कोक से जनम दिया है उसका भी नाम आपने मिटा दिया ऐसा क्यों? महिला बोली सर मैं अपने माता पिता से भी प्यार करती हूं लेकिन मेरे माता पिता बोड़े हो चुके हैं और वो जल्डी ही मुझे छोड़कर चले जाएंगे मैं अपने बेटे से भी प्यार करती हूं लेकिन ना जाने बड़े होकर वो मेरा साथ देगा या नहीं लेकिन मेरे पती जब तक मेरे साथ हैं तक तक मेरे प्राणों में प्राण हैं मैं उनकी अर्धांगनी हूं वो मेरा आधा शरीर बनकर मेरा साथ देंगे और जीवन भर मेरा हर सुक दुख में साथ देंगे इसलिए मुझे मेरे पती सबसे अधिक प्रिये हैं महिला की बात सुनकर सारा माहौल तालियों के गड़गडाहट से पूंजने लगा ये तो हमने आज गेम खेला है चलिए गेम की मस्ती अपनी जगा है लेकिन इस गेम में आपके जीवन के सच्चाई छिपी है पती और पत्नी एक दूसरे का आधा शरीर होते हैं और एक दूजे के बिना जीवन बहुत दुशकर है इसलिए सभी पती बत्नीयों को चाहिए कि एक दूसरे के प्रेम की इजज़त करें और हर सुख दुख में एक दूसरे का साथ निभाए तभी विवा का असली अर्थ सार्थक होगा दोस्तों आपको ये कहानी कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं अगर कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले कहानी सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद